आज के लेक्चर में आप सभी का स्वागत है। आज हम लोग introduction to political theory BA program semester one as per the syllabus of CBCS. Today we will discuss about the relationship between the liberty and equality. As you know that in the last lecture we were discussed about the concept of liberty and the different forms of equality, what is positive equality, what is negative equality, what is the concept of egalitarianism. And today we will discuss and try to understand the relationship between the liberty and equality as part 3. आज भाग तीन के अंदर हम लोग स्वतंत्रता और समानता के मध्य परस्पर संबंधों को समझना चाहेंगे। पिछले वीडियो लेक्चर्स के दौरान हम लोगों ने स्वतंत्रता, जिसमें नकारात्मक स्वतंत्रता, सकारात्मक स्वतंत्रता, इसी के साथ ही समानता, जिसमें नकारात्मक समानता और सकारात्मक समानता का जिक्र करते हुए समतावाद पर चर्चा की थी। और आज हम लोग स्वतंत्रता और समानता के मध्य परस्पर संबंधों पर चर्चा करेंगे और ये आपकी परीक्षा के पॉइंट ऑफ व्यू से, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है और इस पर ही ज़्यादातर प्रश्न पूछा जाता है कि स्वतंत्रता और समानता के पारस्परिक संबंधों की चर्चा कीजिए। क्या आपको लगता है कि स्वतंत्रता और समानता में पारस्परिक विरोध है या स्वतंत्रता और समानता एक दूसरे के पूरक है? Do you think that liberty and equality is complementary for each other और both are contradictory for each other? Comment. इस तरीके से कई बार प्रश्न परीक्षा में पूछा जाता है। देखिए, थोड़ा सा मैं जिस देखे आगे चलता हूं। देखिए, स्वतंत्रता और समानता के ये जो संबंध है उसमें हमें दो विचार दिखाई देते हैं। एक वो लोग जिनका कहना है कि स्वतंत्रता और समानता एक दूसरे के विरोधी है, यानी दोनों के बीच में एक विरोधाभास है। और दूसरा वो जो कहता है कि स्वतंत्रता और समानता एक दूसरे के पूरक है, कॉम्प्लीमेंट्री है। देखिए, अगर आप इस तरह से सोचने लगे कि स्वतंत्रता का मतलब है असीम स्वतंत्रता, absolute freedom, and state should not control our activities and state should give us absolute unlimited freedom, असीम स्वतंत्रता राज्य हमें दे, हमारी किसी भी गतिविधि पे कोई रोक ना लगाए। अगर हम स्वतंत्रता का ये मतलब मान के चलते हैं तो हमें स्वतंत्रता और समानता एक दूसरे के विरोधी दिखाई देंगे। और ठीक इसके विपरीत यदि हम स्वतंत्रता के सकारात्मक अर्थ पर ध्यान दें, यानी कि अनरीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस के जगह रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस की अगर बात करें, अनुचित प्रतिबंधों के स्थान पर उचित प्रतिबंधों की व्यवस्था की बात करें, तो हमें स्वतंत्रता और समानता एक दूसरे के विरोधी नहीं बल्कि एक दूसरे के पूरक प्रतीत होंगे। दूसरा एक और विचार आता है इन दोनों में अंतर का, इसको मैं डिटेल में समझाऊंगा, अभी थोड़ा सा जिस दे के आगे आपको लेके चलता हूं। देखिए, जिन लोगों का कहना है कि स्वतंत्रता और समानता एक दूसरे के विरोधी हैं, उसमें John Locke, Herbert Spencer, Hayek, Robert Nozick, Milton Friedman और एडम स्मिथ का नाम आता है। ये, ये सभी वो विचारक हैं जिन्होंने नकारात्मक स्वतंत्रता या नकारात्मक समानता का समर्थन किया है। ठीक इसके विपरीत वे सभी विचारक जिनका कहना है कि स्वतंत्रता और समानता एक दूसरे के पूरक हैं, इसमें हमें John Stuart Mill, Harold Laski, T H Green, Ritchie और हॉब्सहाउस का नाम दिखाई देता है। अब मैं चर्चा को आगे बढ़ाता हूं। देखिए, स्वतंत्रता और समानता दोनों ही लोकतंत्र के पिलर हैं और समानता की अवधारणा जहां नागरिकों को अपने विकास के लिए समान अवसर उपलब्ध कराती है, वहीं स्वतंत्रता की अवधारणा राज्य की अपेक्षा व्यक्ति पर, यानी राज्य की अपेक्षा हम सभी पर, हमारे अधिकारों पर बल देती है और हमारे अधिकारों की, हमारे स्वतंत्रता को सुनिश्चित करने का प्रयास करती है ताकि हम सभी अपने जीवन में अपना सेल्फ डेवलपमेंट कर सके। अब प्रश्न उठता है कि क्या स्वतंत्रता और समानता के बीच कोई विरोधाभास, कॉन्ट्रडिक्शन है, या ये दोनों एक दूसरे के पूरक हैं? देखिए, इस प्रश्न का उत्तर जैसा कि मैंने अभी जिक्र किया था थोड़ी देर पहले, इस बात पर डिपेंड करेगा कि हम दोनों शब्दों का क्या अर्थ लगाते हैं, हम किस दृष्टिकोण से स्वतंत्रता और समानता को देखते हैं। देखिए, यदि स्वतंत्रता को असीम स्वतंत्रता मानकर चला जाता है तो ये दोनों सिद्धांत एक दूसरे के विरोधी दिखाई देंगे, और यदि स्वतंत्रता के सकारात्मक अर्थ पे ध्यान दें, अर्थात अनुचित प्रतिबंधों के स्थान पर राज्य द्वारा उचित प्रतिबंधों की व्यवस्था किया जाना वास्तव में सकारात्मक स्वतंत्रता होता है, या फिर उन कार्यों को किए जाने की आज़ादी दी जानी, उन कार्यों को किए जाने का अधिकार दिया जाना जो किए जाने योग्य, जो डिजायरेबल है, which is desirable for human development, which is desirable for personal development, तो स्वतंत्रता और समानता हमें एक दूसरे के पूरक दिखाई देंगे। देखिए, दूसरे वो लोग हैं जिनका कहना है कि स्वतंत्रता और समानता एक दूसरे के विरोधी हैं। देखिए, जिन विचारकों का कहना है कि ये दोनों वास्तव में एक दूसरे के विरोधी हैं, वो वास्तव में संपत्ति के असीमित अधिकार पर बल देते हैं और इस अधिकार को वो जीवन की सुरक्षा के बाद दूसरा स्थान देते हैं। इन सभी विचारकों का मानना है कि व्यक्ति को आर्थिक जगत में, इकोनॉमिक स्फीयर में पूर्ण स्वतंत्रता दी जानी चाहिए और समानता स्थापित करने की चाहत में राज्य, स्टेट, व्यक्ति की आर्थिक गतिविधियों में कोई भी हस्तक्षेप नहीं करना चाहिए। याद कीजिएगा एडम स्मिथ की एक थ्योरी का मैंने जिक्र किया था, थ्योरी ऑफ लेसेस फेयर, जिसमें उसने कहा था कि राज्य को व्यक्ति की आर्थिक गतिविधियों में कम से कम हस्तक्षेप करना चाहिए और व्यक्ति को उसके जीवन में अधिक से अधिक स्वतंत्रता दी जानी चाहिए। देखिए, दो खास विचार आते हैं, विचारकों का नाम जिक्र करना चाहूंगा जिनका कहना था कि ये दोनों एक दूसरे के विरोधी हैं। इसमें पहला आते हैं लॉर्ड एक्टन और दूसरे हैं जूलियस हक्सले। इन दोनों ने तो यहां तक कहा था कि स्वतंत्रता बनी रहनी चाहिए, चाहे इसके लिए समानता के सिद्धांत को हमें छोड़ना पड़े। देखिए, लॉर्ड एक्टन ने एक बात और कही थी कि समानता स्थापित करने की लालसा ने, जो इच्छा है, उसने आज स्वतंत्रता की आशा को बहुत धूमिल कर दिया है। देखिए, John Locke, Herbert Spencer, Adam Smith, Lord Acton और कई समकालीन नव उदारवादियों ने भी, जिन्हें हम स्वेच्छातंत्रवादी भी कहते हैं, जिसमें Isaiah Berlin, Hayek, Robert Nozick, Milton Friedman इत्यादि थे, इन सभी लोगों ने नकारात्मक स्वतंत्रता को व्यक्ति के विकास के लिए आवश्यक मानते हुए सकारात्मक समानता की अवधारणा की आलोचना की है। देखिए, जब मैं नकारात्मक स्वतंत्रता की बात करता हूं तो ध्यान रखिएगा, I am talking about formal liberty. और जब मैं सकारात्मक समानता की बात करता हूं तो मैं बात कर रहा हूं सब्सटैंटिव Equality की, तात्विक समानता की। हर्बर्ट स्पेंसर एक व्यक्तिवादी विचारक थे जिनका कहना था कि राज्यों को व्यक्ति के कार्यों में न्यूनतम हस्तक्षेप और अधिकतम स्वतंत्रता दी जानी चाहिए। State is better who will be act like a minimal state, who will interfere less and give us maximum liberty. और राज्य को कोई भी कल्याणकारी कार्य तो बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। ठीक इसी की तरह आइसिया बर्लिन का भी कहना था कि राज्य को समानता स्थापित करने का प्रयास नहीं करना चाहिए, इसे केवल व्यक्तियों को औपचारिक स्वतंत्रता, जो फॉर्मल Liberty है, केवल वो दे देनी चाहिए। और यदि राज्य समानता स्थापित करने के लिए कार्य करने लगेगा तो व्यक्ति की स्वतंत्रता कहीं ना कहीं सीमित होती चली जाएगी। संक्षेप में इनका कहने का मतलब था कि जितने भी नकारात्मक स्वतंत्रता के समर्थक हैं उन्होंने असीमित स्वतंत्रता पर ध्यान दिया और व्यक्ति की गतिविधियों में राज्य के सकारात्मक हस्तक्षेप को नकारात्मक दृष्टिकोण से देखा, और इसीलिए इनका कहना था कि स्वतंत्रता और समानता वास्तव में एक दूसरे के विरोधी हैं। अब देखिए, दूसरा विचार आता है कि स्वतंत्रता और समानता एक दूसरे के पूरक हैं। देखिए, जो लोग स्वतंत्रता और समानता को परस्पर विरोधी समझते हैं वे केवल थोड़े से ही लोगों की स्वतंत्रता को अपने ध्यान में रखते हैं। आप खुद सोचिए, जिस समाज में बहुत ज्यादा व्यापक सामाजिक, आर्थिक और धार्मिक विभिन्नता हो, जहां कुछ लोग दूसरों को हीन मानते हो या स्वयं को उच्च मानते हो, जहां एक वर्ग दूसरे वर्ग का शोषण करता हो, वहां किस प्रकार की स्वतंत्रता और कैसी मुक्ति।
यदि हमें आज ये पता लगाना हो कि किसी समाज में वहां के नागरिकों को कहां तक Liberty है, कहां तक स्वतंत्रता प्राप्त है, तो इसका पता हम इस तरीके से लगा सकते हैं कि उस राज्य ने अपने अधिकांश नागरिकों को अपने विकास के लिए क्या-क्या सुविधाएं दी हैं। लोगों को सुख सुविधाएं जुटाने के लिए कुछ मूलभूत सिद्धांतों को आवश्यक रूप से अपनाना होता है, जैसे अवसरों की समानता, फेयर Equality ऑफ अपॉर्चुनिटी, सामाजिक समानता, social equality and equality before law, कानून के समक्ष समानता। देखिए, वास्तव में समानता स्वतंत्रता का दुश्मन नहीं है, अपितु समानता स्वतंत्रता की एक अनिवार्य शर्त है, क्योंकि आर्थिक समानता के बिना राजनीतिक स्वतंत्रता का कोई अर्थ नहीं है। जब तक सामाजिक और आर्थिक समानता, सोशल और इकोनॉमिक, इकोनॉमिक Equality नहीं आ जाती, तब तक एक्सप्लॉयटेशन खत्म नहीं होगा। यहां पर मुझे लॉस्की का एक वक्तव्य याद आ रहा है। लॉस्की ने कहा था कि जिस भी समाज में अमीर और गरीब यानी धनी और निर्धन मौजूद है, वह समाज हमेशा दो वर्गों में बटा होगा, एक मालिक वर्ग और दूसरा दास वर्ग। और सभी को रोजगार देना, जनता के जीवन स्तर को ऊंचा उठाना, महंगाई को नियंत्रण में रखना, किसानों और कामगार वर्ग को सामाजिक सुरक्षा देना, इन सभी बातों का राजनीतिक स्थिरता, पॉलिटिकल स्टेबिलिटी, किसी भी देश की राजनीतिक स्थिरता से गहरा सरोकार है, संबंध है। और आज बहुत से देशों के संविधानों ने एक व्यक्ति द्वारा दूसरे व्यक्ति के शोषण को अनकॉन्स्टिट्यूशनल, एक्स्ट्रा कॉन्स्टिट्यूशनल, इलीगल करार दिया है। किंतु जहां पर घोर आर्थिक विषमताएं होंगी तब तक बेगारी प्रथा और मानव तस्करी समाप्त नहीं हो सकती। और इस संदर्भ में भी लॉस्की ने कहा था कि जिस समाज में असमानताएं मौजूद हैं, वहां जब कभी भी कोई व्यक्ति अपनी स्वतंत्रता की मांग उठाएगा तो जो पावरफुल लोग हैं, जो शक्तिशाली लोग हैं, वो उसको चुनौती देंगे, उसका विरोध करेंगे। इसलिए सामाजिक समानता का होना बहुत आवश्यक है। देखिए, वे सभी लोग जिन्होंने समानता और स्वतंत्रता को विरोधी नहीं बल्कि पूरक माना है, उन्हें हम सकारात्मक उदारवादियों की श्रेणी में गिनते हैं, जिसमें John Stuart Mill, Harold Laski, T H Green, Ritchie, Hobhouse, Milton Friedman का नाम आता है। और इसके अलावा दो समतावादी विचारकों के नाम, two egalitarian thinkers like John Rawls and Macpherson, इन दोनों को भी हम सकारात्मक उदारवादियों में गिन सकते हैं। और इन दोनों का मानना था कि स्वतंत्रता और समानता एक दूसरे के पूरक है, और इनका मानना था कि समाज में स्वतंत्रता का वास्तविक प्रयोग किए बिना तात्विक समानता, सब्सटैंटिव Equality संभव नहीं है। इस बारे में आर एच टोनी का भी कहना था कि समानता के अभाव में स्वतंत्रता की अवधारणा बहुत छिछली होगी, शैलो होगी। और इसी प्रकार देखिए, लॉस्की ने भी स्वतंत्रता को या स्वतंत्रता के लिए समानता को बहुत इंपॉर्टेंट माना था। और इन्हीं के बाद ही टी एच ग्रीन ने भी स्वतंत्रता और समानता को एक दूसरे का पूरक माना था।
देखिए, ग्रीन का एक वक्तव्य मुझे याद आ रहा है जिसमें ग्रीन ने कहा था कि मानव चेतना को स्वतंत्रता चाहिए और स्वतंत्रता में अधिकार और समानता दोनों निहित है और इन्हीं अधिकारों की रक्षा के लिए वास्तव में राज्य की स्थापना हुई है। देखिए, यहाँ पर मैं स्वतंत्रता और समानता के पारस्परिक संबंधों को संक्षेप में बताने की कोशिश कर रहा हूँ, निष्कर्ष देने की कोशिश करता हूँ। इसके बाद हम समानता के विभिन्न आयामों को, डिफरेंट डायमेंशंस ऑफ Equality पे चर्चा करना चाहेंगे। देखिए, पोलार्ड का कहना था कि स्वतंत्रता की जो समस्या है उसका केवल एक ही समाधान है, वह है समानता का विस्तार, एक्सपेंशन ऑफ Equality. आज हमें बहुत से देशों में नस्लीय विभिन्नता, धार्मिक विभिन्नता, भाषागत विभिन्नता, जातिगत विभिन्नता दिखाई देती है। इसलिए अगर हम भारत को इस दृष्टिकोण से देखें तो भारत की स्थिति थोड़ी ज्यादा विषम दिखाई देती है, क्योंकि यहाँ पर धार्मिक, भाषागत, क्षेत्रीय और इकोनॉमिक इनइक्वालिटीज, आर्थिक विषमताओं के साथ-साथ जातिगत व्यवस्था की विषमता भी मौजूद है। और यहाँ पर जॉन रॉल्स का एक वक्तव्य है जिसमें उसने कहा था कि कोई भी सोशल पॉलिसी, सामाजिक नीति केवल तभी न्यायपूर्ण हो सकती है जब सुविधाओं के वितरण में वंचित वर्गों को विशेष प्राथमिकता दी जाए। स्पेशल फेवर और special, uh, treatment should be given to all privileges who are in a deprived manner. इसलिए वास्तव में देखिए, स्वतंत्रता और समानता एक दूसरे के विरोधी नहीं है, बल्कि एक दूसरे के पूरक है। और जिनका ये कहना है कि एक दूसरे के विरोधी है, वो वास्तव में स्वतंत्रता और समानता के नकारात्मक अर्थ को अपने ध्यान में रखते हैं। यदि हम स्वतंत्रता और समानता के सकारात्मक अर्थ, पॉजिटिव मीनिंग को अपने ध्यान में रखें, तो ये दोनों एक ही सिक्के के दो पहलू हैं और दोनों में कोई अंतर्विरोध दिखाई नहीं देता। इसके पश्चात हम लोग समानता के विविध आयामों पर, डिफरेंट डायमेंशंस ऑफ Equality पर चर्चा करना चाहेंगे। देखिए, समानता के सिद्धांत को आज प्रत्येक देश में लागू करने की कोशिश की गई है और यही कारण है कि हमें समानता के मूलभूत तीन चार आयाम दिखाई देते हैं, जिसमें पहला आयाम है राजनैतिक समानता, दूसरा कानूनी समानता और तीसरा सामाजिक आर्थिक आयाम। और ये सभी आयाम अगर आप गौर से देखें तो आपस में एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। और देखिए, समानता के सिद्धांत को यदि हम डिफरेंट एंगल से, डिफरेंट पॉइंट ऑफ व्यू से भी देखें तो उसके यही आयाम हमारे सामने आते हैं। We can see very easily three dimensions of Equality. These are legal equality, political equality and socio-economic equality. सामाजिक आर्थिक समानता, राजनीतिक समानता और कानूनी समानता। थोड़ा सा इस पे चर्चा करते हुए हम लोग आगे बढ़ते हैं।
देखिए, समानता की जो पहला आयाम था, जैसे मैंने कहा कि लीगल इक्वालिटी, कानूनी समानता। देखिए, आधुनिक युग के आरंभ में समानता की मांग सबसे पहले कानूनी समानता के रूप में उठाई गई थी और इसका मतलब था कि समाज में सभी लोगों को जन्म के आधार पर, शारीरिक आधार पर, मानसिक क्षमताओं के आधार पर और अन्य विभिन्नताओं के बावजूद उनको समान कानूनी हैसियत दी जानी चाहिए। Equal legal status should be given to all. और रूसो ने एक किताब लिखी थी the social contract, the सामाजिक अनुबंध के अंदर रूसो ने कहा था कि सभी नागरिकों को कानूनी समानता प्रदान करना नागरिक समाज की एक प्रमुख विशेषता है। और देखिए, रूसो का कहना था कि प्रकृति ने, रूसो ने जो बुक लिखी थी ओरिजिन ऑफ इनइक्वालिटी, जैसा कि मैंने पहले भी जिक्र किया था, उस पुस्तक में रूसो ने दो तरह की विषमताओं का जिक्र किया था। एक उसने कहा था प्राकृतिक विषमता और एक उसने कहा था कृत्रिम विषमता, नेचुरल इनइक्वालिटी और आर्टिफिशियल इनइक्वालिटी। और उसने कहा था कि देखिए, प्रकृति ने मनुष्यों में बाहुबल के आधार पर और बुद्धि बल में जो विषमता पैदा की है और सामाजिक अनुबंध में यदि इसमें कोई छेड़छाड़ ना की जाए तो भी कानूनी दृष्टि से सभी व्यक्तियों को समान अधिकार दिए जाने चाहिए। और आज के युग में कानूनी समानता के सिद्धांत को स्वाभाविक रूप से मान्यता दी जाती है, परंतु इस मान्यता को प्राप्त करने में हमें कई युग लगे हैं। प्राचीन समाज में अगर हम लीगल इक्वालिटी की बात करें तो ये मिसिंग था, अज्ञात था। उदाहरण के लिए मनुस्मृति के अंतर्गत एक ही अपराध के लिए विभिन्न वर्णों के लिए अलग-अलग दंडात्मक व्यवस्था की बात की गई है। वहीं अरस्तु ने भी सुझाव दिया था कि एक ही अपराध के लिए स्वतंत्र नागरिकों की तुलना में दासों को अधिक से अधिक कठोर दंड दिया जाना चाहिए, क्योंकि दास कम संवेदनशील होता है। थोड़ा सा जिक्र करना चाहूंगा, अरस्तु ने एथेंस में नागरिकों को दो भागों में बांटा था। एक उसका कहना था वो लोग जो स्वतंत्र नागरिक होंगे यानी फ्री मैन की हैसियत रखते होंगे, और दूसरे वो जो गुलाम होंगे। और ये जो स्वतंत्र जन हैं ये गुलामों से अपना काम कराएंगे और इनका दर्जा स्वतंत्र नागरिकों से बहुत नीचे का होगा। देखिए, सबसे पहले फ्रेंच रेवोल्यूशन 1789 में भी केवल कुलीन व्यक्ति जो इलीट क्लास होता था उसे अब न्यायालय में एविडेंस प्रस्तुत करने का अधिकार दिया जाता था, परंतु जनसाधारण के पास ये भी अधिकार नहीं था। अगर मैं इंग्लैंड की बात करूं तो इंग्लैंड में दासों के पास कोई भी लीगल कैपेसिटी, कोई भी लीगल राइट नहीं था और कानूनी दृष्टि से उनका कोई व्यक्तित्व भी नहीं था। और इंग्लैंड के अंदर 1918 तक ये नियम था कि जिस भी व्यक्ति को गरीबी में सहायता दी जाती है, पुअर रिलीफ दिया जाता है, उसकी कानूनी हैसियत बहुत मामूली होगी, क्योंकि उसे दूसरों की तरह मतदान देने का अधिकार नहीं होगा। देखिए, कानूनी समानता की अभिव्यक्ति जो है, जो कानूनी समानता के अधिकार है, वो कानून के समक्ष समानता की बात करता है, इक्वालिटी बिफोर लॉ की बात करता है। ल्यूकस, जे आर ल्यूकस ने एक बुक लिखा था द प्रिंसिपल ऑफ पॉलिटिक्स, और उसके अंतर्गत इसका कहना था कि कानून के समक्ष समानता का मतलब ये नहीं है और ना ही कानून के समक्ष समानता इस बात का विश्वास दिलाता है कि सभी के साथ एक सा बर्ताव किया जाए, बल्कि वह यह निश्चित करता है कि कानून तक सबकी समान पहुंच होनी चाहिए और केवल उन्हीं बातों पर विचार किया जाएगा जो कानून के तहत प्रासंगिक हो। कोई भी इतना व्यक्ति छोटा नहीं होना चाहिए कि वो दूसरे को दबाने लगे। अतः कानून के समक्ष समानता का अर्थ यह है कि सभी नागरिकों को समान रूप से कानूनी अधिकार होंगे, सभी लोग कानून के अधीन होंगे और सभी नागरिकों को कानून का समान संरक्षण प्राप्त होगा। देखिए, दूसरे अधिकार की बात आती है पॉलिटिकल Equality. देखिए, राजनीतिक समानता का अर्थ है कि नागरिकों को समान राजनीतिक अधिकार दिए जाएं, यानी डिसीजन मेकिंग बॉडीज में समानता के आधार पर इक्वल रिप्रेजेंटेशन दिया जाना चाहिए। Everybody should get equal representation on the basis of equality in decision making body. In other words, we can say everybody should get one man and one vote. प्रत्येक व्यक्ति को एक मत और एक मूल्य का अधिकार मिलना ही चाहिए। और इसमें यह विचार भी नहीं था कि किसी भी व्यक्ति को जन्म, लिंग, धर्म के आधार पर राजनीतिक पद प्राप्त करने से ना रोका जाए, यानी किसी भी व्यक्ति को जन्म के आधार पर, लिंग के आधार पर, धर्म के आधार पर कोई भी सरकारी नौकरी लेने से ना रोका जाए। और समाज में कोई भी ऐसा प्रिविलेज क्लास नहीं होना चाहिए जिसे शासन का असीमित अधिकार हो। शासक भी समाज में किसी समूह या व्यक्ति विशेष की इच्छा या हितों को यदि महत्व नहीं देता तो उसे भी राजनीतिक समानता से बहिष्कृत किया जा सकता है। और इसके बाद अगर देखिए राजनीतिक समानता के आरंभिक बात करें तो ये एक प्रगतिशील विचार के रूप में विकसित हुआ था। और अंतिम बात आती है सामाजिक आर्थिक समानता। देखिए, सामाजिक आर्थिक समानता के विचार में समानता के सामाजिक और आर्थिक पक्ष एक दूसरे से गुंधे हुए हैं। इसका मानना है कि कानूनी समानता और राजनीतिक समानता अपने मूल रूप में औपचारिक समानता की सूचक है, जिसे भेदभाव के अभाव के रूप में हम व्यक्त कर सकते हैं। परंतु सामाजिक और आर्थिक समानता तात्विक समानता की बात करती है, जो सामाजिक परिवर्तन की बात करती है। देखिए, कानूनी राजनीतिक समानता का विचार आरंभिक उदारवाद का नारा था, वहीं सामाजिक आर्थिक समानता का विचार समाजवाद के लक्ष्य को प्रतिबिंबित करता है।
सोशल इकोनॉमिक इक्वालिटी की संकल्पना समानता के आरंभिक विचार की तर्कसंगत परिणति थी, इसलिए यह एक प्रगति विशाल प्रगतिशील विचार था जो आगे चल के सकारात्मक उदारवादी सिद्धांत के रूप में विकसित हुआ। संक्षेप में कहना चाहूंगा, जहां राजनीतिक समानता वन मैन वन वोट की बात करती है, वहीं सामाजिक समानता सबके समान सामाजिक अधिकार, सबके लिए समान हिस्सेदारी की बात करती है। सामाजिक आर्थिक समानता केवल उन विषमताओं की कटौती की मांग करती है जो सोशल इनजस्टिस को, सामाजिक अन्याय को जन्म देते हैं। और देखिए, सामाजिक आर्थिक समानता के विचार ने ही आज के आधुनिक युग में वेलफेयर स्टेट को विकसित किया है और वेलफेयर स्टेट के विचार को सपोर्ट किया है। और कल्याणकारी राज्य धनी वर्गों पर टैक्स लगाकर कुछ ऐसी सामाजिक सेवाओं की व्यवस्था करता है जिसका लाभ मुख्यतः निर्धन वर्गों पर प्राप्त हो सके। इस प्रकार संक्षेप में यही कहा जा सकता है कि समानता के हमें तीन आयाम दिखाई देते हैं: सामाजिक समानता, सामाजिक और आर्थिक समानता, राजनीतिक समानता और आर्थिक समानता। और वास्तव में स्वतंत्रता और समानता एक दूसरे के विरोधी नहीं है, बल्कि ये दोनों एक दूसरे के पूरक हैं। ये दोनों ही एक सिक्के के दो पहलू हैं। धन्यवाद।